दोस्तों बात करें तो AMD का नाम आप लोगों ने सुना होगा। AMD और Intel की लड़ाई सालों से चलती हुई आ रही है और बात यह कि AMD कई सालों तक Intel से काफी पीछे रहा, लेकिन 2017 के बाद से AMD ने जो रफ्तार पकड़ी है ना वो काफी कमाल की है कि Intel को भी इनोवेट करना पड़ा। और आखिर AMD की कहानी क्या है, चलिए वीडियो के अंदर पता लगाते हैं। लेकिन सबसे पहले एक बात बताने वाला हूं कि AMD कोई नई कंपनी नहीं है, AMD काफी ज्यादा पुरानी कंपनी है। इवन बात की जाए तो यहाँ पे AMD के ऊपर आरोप भी लगे कि उन्होंने Intel का डिजाइन पास में पूरा का पूरा कॉपी कर लिया था और एक सस्ता प्रोसेसर मार्केट में निकाल दिया था। और बात किया तो AMD के एथलॉन सीरीज तो 99 के अंदर बहुत ज्यादा सक्सेसफुल भी हुई थी। और बात करें तो यहाँ पे AMD का जो मेन कॉम्पिटिटर है ना वो Intel ही अकेला नहीं है, आज के समय में Nvidia है, क्योंकि AMD एक ऐसी कंपनी है जिसने मार्केट के अंदर ग्राफिक कार्ड और प्रोसेसर दोनों के अंदर ही अपनी मोनोपोली को यहाँ पे क्रिएट कर रखा है। लेकिन बात की जाए तो PC Market के अंदर लंबे समय से क्यों हार रहे थे? देखो AMD के बहुत अच्छे अच्छे प्रोसेसर एक जमाने में आते थे, लेकिन Intel से पीछे हो रहे थे। जब AMD अच्छे प्रोसेसर बना रहा था तब Intel भी बहुत अच्छा काम कर रहा था, और जैसे पेंटियम सीरीज क्रॉस होकर Intel की कोर टू डियो ये सब आना शुरू होते हैं तो यहाँ पे AMD भी मल्टी कोर cpu के अंदर दौड़ता है। और पता है AMD के प्रोसेसर के साथ सबसे बड़ी दिक्कत क्या थी? देखो AMD के प्रोसेसर में उतनी अच्छी एफिशिएंसी नहीं मिलती थी, उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं थी, थोड़ी बहुत ज्यादा हीटिंग भी होती थी। कुछ ऐसे प्रोसेसर, कुछ ऐसे लैपटॉप्स भी देखे हैं AMD वाले जहां पे आपको ओवर हीटिंग की भी शिकायत थी। इसके साथ ही मल्टी थ्रेडेड वर्कलोड होता है ना वो उतना अच्छा नहीं होता था। Intel वाले में ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस निकलती थी, लेकिन AMD वाले में ज्यादा कोर होने के बावजूद भी अच्छी परफॉर्मेंस का लोग यहाँ पे यूज नहीं कर पाते थे। और ये एक सबसे बड़ी दिक्कत थी AMD के साथ कि AMD अपने आप के प्रोसेसर को बेटर बना रहा था, मल्टीपल कोर्स डाल रहा था, लेकिन उसका बेनिफिट ये लोग उठा ही नहीं पा रहे थे। इसलिए इसका बेनिफिट कहीं भी गेमिंग के अंदर नहीं दिखता था, ना ही प्रोफेशनल टास्क के अंदर दिखता था। लेकिन फिर 2017 में जब से Ryzen आता है ना तब से कहानी में बहुत बड़ा ट्विस्ट आता है। और 2017 में जो Ryzen आया था ना उसकी सक्सेस का क्रेडिट भी मिस लीसा सू को जाना चाहिए, जिन्हें 2014 में AMD का सीईओ बनाया गया था। और उसके बाद से लेके कंपनी का जो डायरेक्शन होता है ना वो बिल्कुल पूरी तरीके से बदल गया। मतलब Ryzen जब आया था ना बहुत ही अंडररेटेड था, किसी ने सोचा नहीं था कि वो कमाल दिखा जाएगा। Ryzen के साथ सबसे अच्छी चीज ये थी कि वो टेक्नोलॉजिकली मोर एडवांस हो गया था Intel से, वो भी पहली बार। इसके साथ ही मल्टी थ्रेड एप्लीकेशन को अच्छे तरीके से चला रहा था, गेमर्स इसका अच्छे तरीके से यूज कर सकते थे, किसी को प्रोफेशनल टास्क के लिए इसका यूज करना वो बेहतरीन तरीके से किया जा सकता था। और ऐसा लग रहा था यहाँ पे कि Intel के प्रोसेसर अब हो गए हैं पुराने और अब जमाना आ गया Ryzen का। ऊपर से Ryzen के जो प्रोसेसर्स थे ना वो उनके रेट्स भी काफी अच्छे हुआ करते थे। मतलब कि 2017 से लेकर 2020 का टाइम देखो ना, उस जमाने में जितने भी Ryzen के प्रोसेसर्स आए ना सबके रेट और प्राइस टू परफॉर्मेंस जबरदस्त था। यहाँ पे हीटिंग भी नहीं होती थी और ओवरऑल बहुत अच्छी परफॉर्मेंस थी। और इसको चलते Intel को इतना बड़ा थ्रेट लगा कि Intel को दोबारा से सारी चीजें रीडिजाइन करनी पड़ गई और intel ने 11 जनरेशन और 12 जनरेशन में अपना कमबैक किया, जिस कारण से अभी समय हेड टू हेड चीजें चल रही है। देखो करंट स्टेट में बात करें तो AMD और Intel बहुत अच्छा काम करते हैं, लेकिन बात की जाए तो AMD के प्रोसेसर जहां पहले सस्ते हुआ करते थे अब काफी महंगे हो चुके हैं। इन जनरल जो प्राइसेस है computer पार्ट्स को कितनी तेजी से राइज है ये बात आपको बताने की है। 2020 के बाद से जिस तेजी से प्राइसेस इंक्रीज हुए कंपोनेंट्स के पीसी के, वो तो आप खुद ही देख सकते हो। यहां तक बात करें ग्राफिक कार्ड के प्राइसेस तो मैं देख भी नहीं रहा। ठीक है, चलो intel और AMD के बीच में कंपटीशन था, intel ने यहाँ पे अपना कमबैक कर लिया, लेकिन करंट में स्थिति क्या है? करंट में स्थिति यह है कि यहाँ पे पीसी के अंदर intel का मार्केट शेयर 70% है और तो और ग्राफिक कार्ड वाले के अंदर Nvidia का 87% आता है और AMD दोनों जगह थोड़ा सा पीछे है। लेकिन मैं ये नहीं बोलूंगा कि AMD सिर्फ पीसी रिलेटेड कंपोनेंट बनाकर ही आगे निकला है। देखो जब से AMD का जो नया ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है ना, AMD बहुत जगह यहाँ पे काम कर रहा है। सबसे पहली चीज यहाँ पे उन्होंने मोनोपोली क्रिएट कर ली है गेमिंग कंसोल के अंदर। PlayStation 5, Xbox Series X और S, इनके अंदर AMD का ही चिप आपको देखने को मिलता है। इसके साथ ही AMD ने ग्राफिक्स टेक्नोलॉजी के ऊपर भी काम किया। इसके साथ ही अपने प्रोसेसर्स के अंदर भी इंटीग्रेटेड gpu को पहले से ज्यादा बेटर बनाया। इसके साथ ही लैपटॉप्स के लिए अफोर्डेबल प्रोसेसर बनाया जिनके अंदर आपको अच्छी परफॉर्मेंस भी देखने को मिले, प्लस बैटरी लाइफ देखने को मिले। इसके साथ ही AMD टेस्ला जैसी कंपनी के साथ काम करता है और टेस्ला कार्स के अंदर भी AMD के chips यहाँ पर यूज होते हैं। इसके साथ ही एरोस्पेस इंजीनियरिंग में भी यूज होता है और जो epyc प्रोसेसर्स होते हैं इनके, वो उनके हाई एंड सर्वर्स में यूज होते हैं। देखो यहाँ पे मैं सिंपल सा कहने का मतलब ये, देखो पीसी मार्केट जो है वो बिल्कुल ही छोटी सी चीज है इक्वेशन का। पीसी मार्केट के अलावा प्रोसेसर बहुत जगह यूज होते हैं और उन जगहों को AMD ने यहाँ पे कैप्चर किया। ये बहुत बड़ी चीज होती है, चाहे हम इलेक्ट्रिक कार्स की बात यहाँ पर कर लें या फिर बात कर लें गेमिंग कंसोल्स की, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन की, वहां पर AMD ने अपना काम किया। यहां तक कि कई सारे विजुअल इफेक्ट्स स्टूडियोज होते हैं ना, उनको भी अपने प्रोसेसर्स भी प्रोवाइड करती है और टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करती है, जिसका यूज यहाँ पे हाई वीएफएक्स फिल्मों के अंदर किया जाता है। इवन एक छोटा सा फन फैक्ट बताता हूं, क्या आप लोगों को मालूम है कि बाहुबली फिल्म के अंदर भी पार्टनर रह चुका है AMD, यानी कि जो स्क्रीन पे जो आपने ग्राफिक्स देखे ना वो AMD का यूज करके रेंडर हुए थे, है ना काफी कमाल की बात। और तो और इसका जो इंपैक्ट है ना ये AMD के मार्केट कैपिटलाइजेशन पे पड़ा, यानी कि AMD का जो वैल्यूएशन है वो हिस्ट्री में पहली बार Intel से आगे निकल गया था 2022 के अंदर। देखना है कि फ्यूचर में क्या रहता है। लेकिन यहां पर कहानी में एक ट्विस्ट आता है कि जो पीसी मार्केट रहता है ना आज के समय में उतना ज्यादा ग्रो नहीं कर रहा है। यहां पर बात की जाए तो यहां पे आपको पिछले 20 साल में जो स्टीपेस्ट डिक्लाइन होता है वो देखने को मिला है। तकरीबन 19.5% का डिक्लाइन आपको देखने को मिला था 2022 के अंदर। ये बहुत बड़ी चीज थी क्योंकि बात की जाए तो आज के समय पीसी उतने लोग नहीं बना रहे जितने लोग पहले बनाते थे। ऊपर से बात करें तो 2020 में काफी सारे लोगों ने पीसी बिल्ड किया, अपने पीसीज को अपग्रेड किया है और इतना ज्यादा अपग्रेड हो चुका है, अब उन्हें आगे अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है। और इसका एक इंपैक्ट हम इनकी सेल्स के ऊपर देख सकते हैं, नए ग्राफिक कार्ड और नए प्रोसेसर्स के ऊपर। लेकिन सिर्फ यही एक रीजन नहीं है, इसके अलावा एक रीजन है मूरेज लॉ। अगर मूरेज लॉ के बारे में नहीं पता, ये लॉ बहुत पुराना है और इसके अंदर बोला जाता है कि हर कुछ समय के बाद जो प्रोसेसर के अंदर जो नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर है वो ऑलमोस्ट डबल हो जाते हैं और इसका इंपैक्ट ये पड़ता है कि जो परफॉर्मेंस है वो आपको कंटिन्यूअसली गेन होते हुए देखने को मिलेगी। लेकिन ये लॉ अब इतना ज्यादा ट्रू नहीं है। आज से 20 साल पहले तक जो हर 2-3 साल में प्रोसेसर आते थे वो काफी ज्यादा एडवांस होते थे पिछली जनरेशन से, लेकिन अभी क्या हो गया है कि हर साल आपको नई जनरेशन तो देखने को मिल रही है, लेकिन उतने बड़े इंप्रूवमेंट आ नहीं रहे, जिस कारण से लोग किसी नई चीज के ऊपर जाएं। ऑलरेडी करंट में जो प्रोसेस अवेलेबल है वो इतने ज्यादा पावरफुल है, कई सालों तक आपका यहाँ पे काम चला सकते हैं और हैवी वर्कलोड को भी यहाँ पे झेल सकते हैं। तो इसलिए नए प्रोसेसर्स के लिए यहाँ पे जरूरत बची नहीं है। और ऊपर से बात करें तो AMD ने तो पूरा कैटलॉग यहाँ पे क्रिएट कर रखा है, 6 कोर से लेकर 96 कोर सर्वर्स के अंदर किसी को चाहिए तो वो सब आपको सब देखने को मिल जाएगा। और इसीलिए AMD ने यहाँ पे chips बनाने के अंदर भी काम किया कि किसी भी कंपनी को अगर स्पेसिफिक चिप चाहिए तो वो भी हम उनसे बना कर देंगे, और काफी सारे डेटा सेंटर और सर्वर्स के अंदर कस्टमाइज्ड AMD की chips को भी यूज किया जाता है। ये एक चीज AMD ने करी, लेकिन ये कहानी बिल्कुल ही टेम्पररी थी। PC Market के अंदर एक काफी बड़ा शिफ्ट आने वाला है और वो होने वाला है ARM के डिजाइन का। देखो काफी सालों से Intel और AMD x86 के डिजाइन पे चलते हुए आ रहे थे, लेकिन पिछले कुछ सालों में ये चीज बदली है। जब हुआ था इंट्रोडक्शन एप्पल सिलिकॉन का, एप्पल सिलिकॉन के अंदर ARM का डिजाइन था और वहां से पहली बार ऐसा लगा कि कंप्लीट एक थ्रेट जा रहा है ट्रेडिशनल चिप मेकर्स को, और अब पिवट करने की जरूरत है, यानी कि अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करने की जरूरत है कि जिस तरीके से प्रोडक्ट्स यहां पर निकालते हैं। क्योंकि इस बार देखा तो Intel और AMD के बीच में फाइट नहीं है, यहाँ पे Intel AMD versus Apple है, यहाँ पे Nvidia भी हो सकता है, यहाँ पे Qualcomm Snapdragon भी और Mediatek भी बहुत बड़ा है। इवन मेरे को लगता है कि AMD versus Mediatek एक बहुत बड़ी चीज हो सकती है, क्योंकि बात की जाए तो जहां AMD ने मोनोपोली क्रिएट कर रखी है ना गेमिंग कंसोल्स के अंदर, उस मोनोपोली को चैलेंज कर रहा है Mediatek, क्योंकि जो लेटेस्ट प्ले स्टेशन VR 2 आने वाला है ना, उसके अंदर जो चिप यूज की गई है इस बार, वो यूज की गई है Mediatek की। अब देखना है कि यहाँ पे इस जंग को यहाँ पे वो किस तरीके से जीतते हैं। अभी तो हमें सुना नहीं है कि ARM वाले डिजाइन के ऊपर ये लोग काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, लेकिन इतनी कुछ हिंट मिले कि Intel यहाँ पर लगा हुआ है ARM वाली चीज को डेवलप करने के लिए। इवन माइक्रोसॉफ्ट भी विंडोज को ऑप्टिमाइज करने में लगा हुआ है ARM वाली chips के लिए, और सुना है कि विंडोज 12 के साथ इस चीज को इंट्रोड्यूस कर सकता है, जो शायद आने वाले 2-3 साल में आपको देखने को मिले। तो कहने का मतलब है कि अभी हम एक ऐसी पोजीशन पर खड़े हैं जहां पे इंडस्ट्री देखा है तो फ्लैट हो गई थी, लेकिन एक नेक्स्ट जो रिवोल्यूशन होता है ना PC Market के अंदर, वो अभी दोबारा से आने वाला है। 2-3 साल में आपको एक ऐसा रिवोल्यूशन या कुछ ना कुछ ऐसी नई टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी जो इस चीज को दोबारा से रिवोल्यूशनाइज कर देगी। और हम जो पहले ट्रेडिशनल चीजों के ऊपर देखते थे ना कि कितने कोर्स का प्रोसेसर है, कितने गीगाहर्ट्ज है, कितने टेराफ्लॉप्स है, इससे बहुत ज्यादा आगे निकलने वाले हैं। तो कहानी काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, लेकिन ये कहानी थी AMD की। बाय the way AMD की कहानी आप लोगों को यहाँ पे कैसी लगी बात नीचे कमेंट बताना ना भूलो। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.